Assalamu Alaikum and very good morning friends, सभी friends को लिक्रम करता आपकी इस अपनी YouTube चैनल Make Money Group पर पर अभी तक आपने YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब बटन में एक लिक लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले क्योंकि हम आपको फ्री में टेक्निकल एनलेसिस सिगा जाता है और साथ में हम पूरा फानेशल मार्केट अभी कवर करने वाले रिसंटली हमने वीडियो स्टार्ट कर दिये हैं जहां पर आपको बेसिक्स इंफोर्मिशन दिया जा रहे हैं फॉर एक्स के बारे में और अलुड टेक्निकल लिस्ट को पुरो कोड्स में अविलेबल है जो कि आपको यहां पर देखने को मिल सकता है बेसिक इंटर्मिट एडवांस लेवल तो जिसको पता नहीं है वो प्लेलिस में अगर देख सकते ह हमको सब्सक्राइब करो बेरले किलीग करूं कि जभी वीटियो अपलोड़ हो तक इस learnt को मिल सके है धालों बात करने वाल एक्सेकले लीवॉए बारे में साबसेफ्स का मतलब क्या होता है विजया अयар प्लस बताहु आहा from most currency pair it corresponds to a moment of 1 unit of a fourth decimal digit in trade हम सब्कों को बता है mostly 1995 country, 195 country से 195 currency से 195 currency तो तो हम सब के अंदर एक decimal digit होता है हम सब के करनसी के पास अगर एक्जाम्पल हो तो विटकॉइन में 8 decimal digit है तो हम उसको यह भी कहे सकते कि हो यह पिप से से मैज जी समरे इंडियन रुपीस में 100 पैसा होता है तो उसको हम पिप्स में calculate करते हैं लेकिन इसमें थोड़ा changes लाए गया फॉरेक्स में कुछ difference है कुछ currency पैर से जापर आपको नहीं मिलते हैं कुछ currency पैर से जापर आपको नहीं मिलें तो क्या होंगा मैं आपको बताऊंगा एक चोटा सा एक्जांपल देकर बताऊंगा इसको पिप्स एक एक डिफरेंट चीज हो जा रहा है इसलिए उन्होंने सोचेंगा इसको एक standard नेम दे दो कि मैं जो भी डिफरेंट आएंगा उसको पिप्स बनाएंगा तो आप फिर कोई भी करेंशी ट्रेड करो यन करो डॉलर पाउंड यूरो करो तो जो भी डिफरेंट हैंगा उसको आप बोलेंगा एक पिप का डिफरेंट जो भी चीस है बट दर अगर अगर आपको लाइफ एक्जामबल देकर बता देता हूं यह अपर अगर जेकर देख रहे हो तो GBPUSD है यह आपको प्राइस दिखाये दिखाये रहा है 1.3536 और 1.3537 तो यह जो 36 यह जो चौता डेसिमल पॉइंट है इसमें जो फ्रेक्शन इसमें जो चेंजेस आएंगा उसको पीप का जाता है मतलब पहले हैंपर 36 यह 37 और इसमेंज कि यह पर वन पीप का डिफ्रेंट हुआ है जो डेसिमल पॉइंट के बाद चार नंबर रहेंगे उसके अंदर जो भी चेंजेस होंगा उसको पीप पहेंगे और ऐसा बोलू तो अगर एक डॉलर की बात बुलता हो कि अगर इंडियन रुपीस में एक डॉलर हमको 68.50 पैसा पढ़ रहा है और अगर वो चेंज होता है 68.56 पैसे से तो इसका मतलब किया है कि एक पीप का एडिशनल हुआ है एक पीप का डिफ्रेंट हुआ है एक पीप एड हुआ है इस तरह हम उसको काल्कुल दिखले में और आएंगा कि हमकी पीप को यूज कर तुकिस अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते है प्रिफ्रेंट होता कि है या आप समझ लो क्या पर्टिकुलर नंबर के बाद जितने डेसिमल पॉइंट होंगे नॉर्मली कुछ टर्मिनल होते है यानि कुछ ऐसे ब्रोक होने वाला है इतना याद लेकर जैपैनिस येन जो भी पैर समयंगा उसमें स्रिफ दो डेसिमल पॉइंट को ही पिप में कनवर्ट किया जाएंगा यहां पर थर्ड डेसिमल पॉइंट नहीं लिया जाता है तो 172.11 172.12 तो इसका जो डिफरेंट करेंगे वह यहां से करते हैं तो आप सभी को में GBP, USDT या उसके लाव जो भी करन से पहर हो उसमें 4 decimal point होंगे और इसको जो फोर्थ number रहेंगा उसके जो भी चाल्कुलेट रहेंगा लेकिन जिस पैर में भी JPY लगा यानि आप अगर JPY को कोई भी करन से ट्रेट करें फिचाए आप USD JPY करो या यूरो JPY करो या इंडियन भी JPY करो तो उसमें आपको स्रिफ 2 decimal point मिलेंगा और पीप का जो difference calculate होंगा वो 2nd decimal point के सबसे calculate होंगा इसके साथ में आपको एडिशनल चीज़ एड कर देना चाहरा हो जो के मेरे साब से आपके लिए जानना जरूरी है इं ट्रेडिक में आपको का इस और प्रॉपिस को पता है वह एक पर्टिकुलर 2% 2.5% या जो भी इनका फीस है वह लेते है लेकिन फॉरेक्स ब्रोकरी में इस तरह नहीं होता या फॉरेक्स की जो वेबसाइट है वह आप से कोई फीस नहीं लेते वह जो इस प्रैट आता है यानि जो आसकर बिट प्र जाता है spread is traditionally denoted in pips a percentage in point meaning for decimal place in a currency quotation same history जैस हम सभी को पता है 4 decimal point होते है और spread जो डिनोट होता है वो पीप्स के अंदर ही होता है जित्ता क्योंगे ज्यादर डिफेंट नहीं है राएक जैसे इन रुपीज के बाद कर तो आपको 10 भी सुटे का डिफेंट नहीं आता है पैसो कह जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो कि यहाँ पर यह बीट और आस्क प्राइस आसक और बिट प्राइस है 1.3564 है और 1.35626 हम सभी को भी और सेल हमने अल्री कल के वीडियो में कवर अप कर चुके है कि जो आसक बिट प्राइस क्या होता है इसको पते देख पर जाकर उसको यह जो प्रॉफिट है यह उपन हम रहे का फिम रहा हूँ ब्रोकर फिर आप तो युज कर सकते है बॉससे लोग बोल रहे जांगे सुन अध्का में इंडियन अध्र करकूर कि बात करें मैंने शाब मुझे नहीं पता है क्या से हूँ लेकिन मैं अगर इंट्रेंशन लेविल के काफी मैंने ब्रोकरेश देखा हूँ एवन मैं ट्रेडिंग भी कर रहा हूँ उसमें तो काफी यह से चला रहे काफी अचा रिस्पॉंस है तो मैं वानवल टाइम के दर बता हूँ आपको एंडियान ब्रोकरेश का मुझे नहीं पत हो जाते तो उसमें प्रोब्लम आती है लेकिन हम वही ब्रोकरेश को चूज करेंगे जो कि काफी सालों से चल रहा है और काफी अच्छा उसका वैल्या मार्केट वैल्यू है उसका खर गाइस उमीद कर तो आपको वीडियो पसंद हो समझ में आज चुकूंगा फिर आपकर कोई भी दिक्कत होता है तो आप इसको कॉमेंट सेक्शन कॉमेंट करके बता सकते हो और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना बो वीडियो को आगे शेर जाज जाज जादा करो क्योंकि जो लोग फॉरेक्स में इंट्रेस्ट रखते शायद उनके लिए वीडियो काफी इ लासकू तो थैंक यू सो मुच अलाम अलेकूम अलाहाफीज और जाए हिंद